Hello viewers, welcome back to my channel Veg Food Diaries with Priya. अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो वीडियोस लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए।
आज मैं आपके लिए भिंडी की एक ऐसी सब्ज़ी बनाने वाली हूँ जैसी आप हमेशा शादियों और पार्टियों में खाते होंगे, पर वही भिंडी मसाला लेकिन एक नए स्टाइल से, एक नए अंदाज में। और अगर आपने एक बार ये रेसिपी देख ली तो मुझे यकीन है एक बार तो आप ज़रूर ट्राई करेंगे इस रेसिपी को। ये रेसिपी बनने के बाद इतनी टेस्टी और लाजवाब लगती है कि आप इस तरीके से भिंडी बार बार बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने आधा किलो भिंडी ली है यहाँ पर और उसको बस बीच में से कट लगा दिए हैं। जो ज़्यादा लंबी भिंडी थी मैंने उसके चार टुकड़े कर दिए हैं और भिंडी को अच्छे से वॉश करके मैंने सूखे कपड़े से ड्राई कर लिया था ताकि जब हम भिंडी को फ्राई करेंगे तब ये चिपचिपी सी ना हो। तो मैं अच्छे से ड्राई कर लीजिए। अब देखिए मैंने एक पैन में तेल रख दिया है, कोई भी वेजिटेबल ऑयल इस्तेमाल कर लीजिए आप। इसके बाद भिंडी को इसमें अच्छे से फ्राई करेंगे। बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है हमें, कुरकुरी भिंडी यहाँ नहीं बनेगी। तो ये देखिए बस दो से तीन मिनट अच्छे से नरम होने तक भिंडी को हमने फ्राई किया है और हम इसे निकाल लेंगे बाहर। अब भिंडी सारी बाहर निकाल लेंगे और जो एक्स्ट्रा का ऑयल है उसे अच्छे से छान लीजिए। सारी भिंडी हम छान लेंगे एक एक करके और जब सारी भिंडी हम निकाल लेंगे उसके बाद इसी तेल में हम दो बड़े कटे हुए प्याज डालेंगे जिसे बड़े बड़े स्लाइसेस में काटा है और हर परत इसकी अलग कर ली है। और इसे बस हमें क्रंची रखना है, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। अगर इसे हम ज़्यादा पका देंगे तो शादी पार्टी वाला लुक नहीं आएगा सब्ज़ी में। तो इसे हम बिल्कुल जैसे पनीर दो प्याजा के लिए काटते हैं ना, बिल्कुल वैसे काट के उतने ही पकाने हैं। अब ये देखिए बिल्कुल ये कलर भी इसका चेंज नहीं हुआ है, बस हल्के से नरम हो चुके हैं। तो इसको भी हम अलग से निकाल के छान लेंगे। अब प्याज को अलग छान के रख लेंगे। इसके बाद हमें एक मिक्सी ग्राइंडर का जार लेना है और जार में मैंने डाला है एक कप दही जो मैंने अच्छे से फेंट लिया था पहले ही, आप चाहे तो ना फेंटे। इसके बाद हमें डालने हैं एक चौथाई कटोरी मूंगफली के दाने जो अच्छे से मैंने ड्राई रोस्ट कर लिए थे और छिलके उतार लिए थे। पीसने के बाद देखिए ऐसा स्मूथ पेस्ट बनाना है। उसके बाद जो तेल बचा था उसमें से थोड़ा तेल मैंने कम कर लिया है और उसी में एक छोटा कटा हुआ प्याज डाल दिया है बारीक बारीक। और साथ ही जो पेस्ट हमने बताया था उसमें डाला है मैंने एक चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच गरम मसाला, धनिया पाउडर एक चम्मच डाल दिया इसमें और डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करना है। बहुत अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद इसको साइड में हम दो चार मिनट रेस्ट के लिए रख देंगे। और ये देखिए इधर हमारे प्याज भी अच्छे से भुन चुके हैं। तो एक चम्मच मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट इसमें डाल दिया है और इसको अच्छे से तेल में ही फ्राई करना है। अब इस वक्त पानी नहीं डालेंगे हम। अच्छे से मिक्स करके इसको ऐसे ही तेल में पका लेना है ताकि अदरक और लहसुन दोनों का कच्चापन निकल जाए। अदरक लहसुन जब पक जाएगा तो हम इसमें डालेंगे एक चम्मच, जिसमें हम खाते हैं ना वो खाने वाला एक चम्मच हमें बेसन डालना है। इससे ज़्यादा बेसन ना डालें वरना बेसन का टेस्ट ओवर पावरिंग हो जाएगा और सब्ज़ी में वो मज़ा नहीं आएगा, इसलिए सिर्फ एक चम्मच हम डालेंगे और इसे भी तेल में ही हमें पकाना है, हम पानी डाल के नहीं पकाएंगे। और तकरीबन आधा चम्मच हल्दी मैंने इसमें डाल दी है और थोड़ा सा कसूरी मेथी डाल दी है क्रश करके। अब इसको अच्छे से मिक्स करना है हमें। अच्छे से मिक्स कर लेंगे बहुत अच्छे से। जब पक जाएगा ये, इसमें हमने जो दही वाला पेस्ट बनाया था उसको ऐड कर देंगे और लगातार आप दही को चलाते रहिए वरना ये फट जाएगा। दही जो हमने ली थी वो ज़्यादा खट्टी दही नहीं थी, ये नॉर्मल खट्टी दही थी जो हमने ली थी, तो बहुत ज़्यादा खट्टी दही का इस्तेमाल हम नहीं करेंगे यहाँ पे। अब बस इस पेस्ट को हमने अच्छे से पकाना है। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर लीजिए अगर आपको लगता है ज़्यादा थिक हो रहा है। मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया था दो चम्मच इसमें, और ये देखिए अच्छे से शाइन आ चुकी है। दोबारा इसमें दो चम्मच के तकरीबन मैंने पानी ऐड किया है और इसको अच्छे से मिलाते रहेंगे। और जब ये पकेगा ना, ये पैन को चिपकना थोड़ा कम हो जाएगा और ये अपने आप तेल छोड़ने लगेगा, तो आप समझिए ये पेस्ट पक चुका है। अब स्वादानुसार नमक इसमें हम डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस इसको अब कुछ करना नहीं है, हमें भूनते रहना है। और जब ये अच्छे से भून जाएगा तो इसमें हम भिंडी ऐड कर देंगे। साथ ही जो हमने प्याज फ्राई करके रखे थे वो भी इसमें ऐड कर देंगे। अब बहुत जेंटल हाथों से हम इसे मिक्स करेंगे, बहुत रफली आप इसे मिक्स ना करें वरना सारी भिंडी बिल्कुल मिक्स हो जाएगी और वो टेस्ट चला जाएगा। अगर बहुत रफली आप इसे मिक्स करेंगे तो ये bhindi ki sabji कम और हलवा ज़्यादा लगने लगेगा। तो देखिए कितने जेंटल हाथों से मैं इसे मिक्स कर रही हूँ। और जैसे जैसे ये पकता जाएगा ना, ये बिल्कुल अपने आप ही जो पेस्ट है जिसमें मूंगफली के दाने की वजह से अपना तेल खुद ही छोड़ता जाएगा। साथ ही हमने भिंडी भी फ्राई की थी तो ये ऑयल अपने आप छोड़ता जाएगा।
जैसे ही सब्ज़ी पक जाएगी ना, हमें इंडिकेशन मिल जाएगा, क्योंकि पूरा जो ऑयल है ना वो पूरा ग्रेवी रिलीज़ कर देगी और पूरा ऑयल जो ऊपर आ जाएगा और बिल्कुल ये सब्ज़ी पैन से चिपकना बंद हो जाएगी। ये देखिए भूनते भूनते अब ये देखिए बिल्कुल ऑयल दिख रहा होगा आपको साइड में, किनारों पे पूरा ऑयल ऊपर आ चुका है और सब्ज़ी अब बिल्कुल पैन को नहीं चिपक रही है। तो हमारी सब्ज़ी बनके रेडी हो चुकी है। देखिए सर्व भी करना शुरू कर दिया हमने और सर्व करने के बाद ये हमारा फाइनल लुक है सब्ज़ी का। एक बार ये सब्ज़ी ज़रूर बनाइए, मेरी गारंटी है कि आप बार बार ऐसी सब्ज़ी बनाएंगे और घर वालों को भी ये बहुत पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिए, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और साथ ही देखिए हमारा लंच बिल्कुल बनके रेडी हो चुका है और गर्मा गर्म सब्ज़ी मैंने परोस दी है, साथ ही गर्मा गर्म रोटी। आप चाहे तो चपाती बना ले, पराठे बना ले, ये सब्ज़ी हर किसी के साथ अच्छी लगने वाली है। तो एक बार ज़रूर इस सब्ज़ी को ट्राई कीजिए। रेसिपी अच्छी लगी है तो कमेंट में आके ज़रूर बताइए। आपके लाइक कमेंट और शेयर मुझे बहुत मोटिवेशन देते हैं, तो ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। मैं मिलूंगी आपसे अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक आप देखते रहिए veg food diaries with Priya. Thanks for watching.